प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। आज का हमारा यह वीडियो बेसिक गणित सीरीज का आठवां भाग है, जिसमें हम लोग सीखेंगे प्रतिशत निकालना। क्योंकि यह बेसिक्स जो सीरीज चला रहे हैं हम लोग, ये छोटा छोटा लेवल का मैथ चला रहे हैं इसमें, जिसमें से सभी जो टॉपिक जो छोटा छोटा आता है वो सबको जानकारी हो। देखिए, किसी भी सवाल में परसेंटेज कैसे निकालते हैं। प्रतिशत निकालना, प्रतिशत मतलब होता है कि सौ, उसमें सौ यानी कि परसेंटेज मतलब सौ छिपा रहता है हमेशा। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं हम कि मान लीजिए सौ रुपया है, सबसे छोटा एग्जांपल यही लेते हैं, सौ रुपया का, मान लीजिए सौ रुपया है, सौ रुपये का दस परसेंट कितना होगा, इसको परसेंट ये चिन्ह होता है प्रतिशत, क्या होगा, क्या होगा, केवल दस परसेंट निकालना है इसका। तो देखिए अब सौ है तो सौ लिखेंगे हम लोग, हल कर रहे हैं इसको, कैसे हल होता है। तो सौ का, का मतलब गुणा होता है और दस है यानी परसेंटेज है, तो दस बटा में सौ लिख देंगे हम लोग। परसेंटेज जहाँ पे आ गया वहाँ पे यानी कि सौ छिपा हुआ है, तो दस बटा में सौ कर देना है। तो ये जीरो है, दो अंश में माना जाता है ये हर में, तो इसको कटा देंगे जीरो, यानी जीरो ये भी कटा सकते हैं, एक ये भी कटा सकते हैं, कोई जीरो कटा सकते हैं, दो गो जीरो, ये नहीं कि ये भी कटाएंगे केवल। तो देखिए क्या बचा, जब सौ सौ कट गया तो क्या बचा, दस बचा ऊपर, यानी कि दस होगा केवल। तो सौ रुपये का दस परसेंट केवल दस रुपया ही होगा। अब आगे सवाल और लेते हैं, समझते हैं। देखिए जैसे कि कोई भी सवाल हो हम लोगों का, तीन हजार चार सौ पचास का पचास परसेंट कितना होगा, का पचास, ऐसा भी सवाल लिख सकता है, प्रतिशत, प्रतिशत क्या होगा। जब ऐसा सवाल दे दे, यानी जो पचास परसेंट खाली निकाले, दस परसेंट निकाले हम लोग, इस तरह से पचास परसेंट निकालना है इसको। तो देखिए इसको भी हल करते हैं हम लोग। तो इसको क्या करेंगे, ऐसे हल करेंगे, थ्री फोर फाइव जीरो है, का मतलब गुणा लिख देंगे, पचास परसेंटेज दिया है या ये सिर्फ चिन्ह दे, चिन्ह परसेंटेज में लिखे चाहे प्रतिशत लिखा हो, हमेशा बटा में सौ रहता है इसका। तो बटा में सौ कर देंगे, पचास बटा में सौ। अब देखिए ये दो जीरो आ गया नीचे, सौ दे तो ऊपर एक जीरो है और एक ये जीरो है, तो एक जीरो से एक जीरो ये कटाएंगे और एक जीरो से एक जीरो ये कटाएंगे। अब क्या करेंगे, अब बचा है ये तीन सौ पैंतालीस गुणते पाँच, तीन सौ पैंतालीस गुणते पाँच। अब इसको गुणा कर देंगे, जो आएगा हमारा वही इस सवाल का उत्तर हो जाएगा। तो पाँच पचे पच्चीस को पाँच होता है, हासिल दो, पाँच चौके बीस, दो बाईस, बाईस को दो, हासिल दो, पाँच तिहाई पंद्रह, दो सत्रह। तो ये होगा तीन हज़ार चार सौ पचास रुपये का पचास परसेंट, सत्रह सौ बीस रुपया आंसर होगा। इस प्रकार से कोई भी परसेंटेज निकालना हो तो इस प्रकार से हम लोग निकाल लेते हैं। परसेंटेज का सवाल इस तरह से हम लोग निकालते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन और लेते हैं हम। ये एक क्वेश्चन है कि रमेश हाई स्कूल में यानी क्लास दस में छः सौ में यानी कुल जो पूर्णांक होता है छः सौ में साठ परसेंट पाया, यानी साठ परसेंट जो है अंक पाया वो, उसने कितना नंबर प्राप्त किया। ये नहीं कि साठ परसेंट मतलब साठ, साठ नंबर, इस छः सौ का साठ परसेंट पाया उसने, कितना नंबर पाया। तो इसको क्या करेंगे हम लोग, हल करेंगे इसको। देखिए टोटल पूर्णांक है छः सौ, तो हम लोग लिखेंगे छः सौ। अब साठ परसेंट पाया तो इसका साठ परसेंट निकाल देंगे, तो साठ बटा में सौ कर देंगे। अब पहला काम क्या होता है कि जीरो अगर आता है तो जीरो कटाते हैं हम लोग, तो ऊपर से दो जीरो हटा देंगे, नीचे दो तो जीरो है तो कोई जीरो दो हटा सकते हैं हम लोग। देखिए दो जीरो काटेंगे तो दो जीरो ये भी हटा सकते हैं हम लोग, दो जीरो हट गया। अब बचा क्या, छः गुणते साठ, तो इस प्रकार से हो जाएगा छः छः के छत्तीस, यानी जीरो है वो, तीन सौ साठ अंक। जब तीन सौ साठ अंक आदमी पाता है तो उसको बोलते हैं हम लोग साठ परसेंट पाया होगा। तो इस प्रकार से ये इसका उत्तर होगा। अब इसमें परसेंटेज में तो बहुत टाइप का सवाल बनता है, लेकिन हम लोग ये बेसिक सीरीज चला रहे हैं क्योंकि जिन विद्यार्थियों का मैथ कमज़ोर है वो कम से कम बेसिक मैथ सीख पाएँ और अपने बुक का जो सवाल होता है सभी को अच्छा से हल कर पाएँ। एक क्वेश्चन और लेंगे, देखिए देखिए ये क्वेश्चन है, गीता हाई स्कूल में 600 पूर्णांक में से 600 पूर्णांक में 400 अंक पाई, उसने कितना परसेंट अंक पाई। विद्यार्थियों देखिए, हम लोग ऐसे स्कूल गांव घर में पढ़ते हैं तो कोई बोलता है कि इतना का पूर्णांक है और उसमें इतना अंक पा दिया तो क परसेंट अंक पाई, तो कैसे परसेंटेज निकालते हैं हम लोग, इसको भी जानना बहुत ज़रूरी होता है। कोई भी सवाल हो तो देखिए ये दिया है कि 600 पूर्णांक है और 400 पाया है। ये सवाल दूसरा था, इसमें बस दिया था कि 600 में 60 परसेंट पाया तो कितना अंक पाया, तो अंक निकाले थे हम लोग। अब ये अंक दिया है, इसको परसेंटेज में निकालना है, तो इसको कैसे निकालेंगे हम लोग। तो 600 में 400 पाया है तो जितना अंक पाई है, जैसे हल करेंगे हम लोग इसको, तो कैसे हल करेंगे देखिए। देखिए जितना अंक होता है उस अंक को लिखते हैं हम लोग, 400 पाई है 400 लिख देंगे, गुणते करेंगे, गुणते हमेशा 100 करेंगे, गुणते 100। अब बटा में, इसके बटा में करिए चाहे कुल के बटा मानिए आप लोग, बटा में कुल मान लेते हैं हम, क्योंकि किसी का बटा में होता है दोनों का बटा माना जाता है वो। बटा में जो पूर्णांक होता है उसको नीचे लिख देते हैं हम लोग। अब इस प्रकार से हल करेंगे इसको तो आ जाएगा हम लोगों का परसेंटेज। देखिए पहले जीरो कटाएंगे, सुविधा होता है हम लोगों को कटाने के लिए, दो को जीरो कट गया, अब बचा चार सौ बटा में छः, तो ये हम लोग का हो गया चार सौ बटा में छः। तो इसको चार सौ में छः का भाग करेंगे तो आप लोग इस तरह से भाग कर सकते हैं, नहीं तो इस तरह से भाग कर निकाल सकते हैं। छः में चार सौ का भाग दे के पता कर सकते हैं कि कितना परसेंटेज आ रहा है एक्यूरेट, एकदम सही सही। तो चालीस है तो छः छः के छत्तीस बचा चार, ये इतना बचा, और ये छः छः के छत्तीस, ये भी बचा चार। अब इस प्रकार दशमलव लगाएंगे हम लोग तो जीरो, फिर छः का भाग देंगे छः बार छः छः के छत्तीस, फिर चार बचेगा, फिर जीरो, दशमलव यहाँ पर लग गया है लेकिन ये कटेगा नहीं, ये इस तरह चलता जाएगा। छः छः के छत्तीस, यानी छः का पड़ा छः और पड़ेगा छः छः छत्तीस आएगा। इस प्रकार से चलते जाएगा तो हम लोग यहाँ पे ये सोच मान लेंगे छियासठ दशमलव छः छः आएगा हम लोगों का परसेंटेज। तो हम लोग इसको काट के यहाँ पे लिख सकते हैं बराबर, ये समझाने के लिए किए हैं रफ। तो छियासठ दशमलव छः छः परसेंटेज। तो यहाँ पे आप लोग अच्छा से लिख सकते हैं कि कुल कितना पाई अंक वो छियासठ दशमलव छः छः परसेंटेज अंक प्राप्त की गीता ने।
इस प्रकार से किसी भी विषय में कोई कितना भी अंक पाता है वो कितना परसेंट पाई, इस प्रकार से निकालते हैं हम लोग। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर कीजिए और लोगों में, और लोगों को अपने दोस्त मित्रों को बताइए। और इस हमारे चैनल पे छः सात आठ का भी मैथ का गणित का वीडियो बनाते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आप लोग नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए चैनल को हमारे। ओके।